असलाम अलेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माई चैनल, कैसे हैं आप सब उम्मीद करती हूँ, आप सब अच्छे से होंगे, और अल्ला के रह्मों फजल से मैं भी बहुत अच्छी हूँ, और अल्ला पाक हम सब को अच्छा रखे, खुश रखे, आबाद रखे, और जो मेरे जितना भी मटन है, उसका डबल प्यास लिया है, क्योंकि स्टू में प्यास का ही सारा काम होता है, तो रेसिपी तो शेर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मुझे जल्दी से खाना बनाना है, और आज हमारे घर पे कोई स्पेशल आया हुआ है, आज हमारी मुआनी और मामू आये वो काफी दूर से आये, काफी टाइम के बाद आये हैं, वो और उनकी फैमली, तो आगे वीडियो में मैं आपको उनसे भी मिलवाऊंगी, और खाना मैंने जल्दी बनाया था, इसलिए डिटेल में कुछ भी नहीं शेर किया है, क्योंकि इतने दिनों के बाद वो आये हैं, उनके पास भी बैठना था, बच्चे थे, तो बच्चों से बाते करनी थी, और मेरी बेटी छोटी और बड़ी, वो भी बहुत परिशान कर रही थी, इसलिए रेसिपी तो नहीं शेर किया है, जल्दी जल्दी में, बस थोड़ा बहुत सा रिकॉर्ट किया था, उसके बाद खाना वाना बना लेंगे, और खाना पीना खा के, फिर हम लोग बाते करेंगे, और खाने के सासाथ मुझे आपसे उनको मिलवाना भी है, और फिर चलिए तो उनसे मिलते हैं, बाते करते हैं, देखिए हमने कितनी मस्ती की थी, मैंने थोड़ी सी रिकॉर्ट की थी, और खुश मिजाज है वो बिलकुल हम लोगों के साथ दोस्ती जैसा उनका रिष्टा है तो आईए फिर खाना हो गया था खाना खाया था हम लोगों ने डाल भी बनाई थी इधर डाल बन नहीं है इधर मीट बनना है इस्टू मतन का और कबाब थे सलात वगएरा था आईए मिलते भावी हम कमरा फेज करेंगे wenn दो शेर माय वी यह बएए था और उसके वी आ पावी है भी माशालला है लमणाई अच्छी है लेकिन भी चोती सी है तो शर्मा रही थी कि हम भावी हम नहीं आएँगे लेकिन भावी है भावी तो भावी है फिर मैंने उनको छीडा था और हसी मजाग कर रहे थे और मुआनी भी बैठी है और उनका मेरा प्यारा सा क्यूट सा जो ये शरार्ती सबसे नटकट और छोटा देवर है वो भी बाते कर रहा था और वो आप से यही कह रहा था कि मेरी भावी से मैं मिलने आया हूं और भावी के चैनल को लाइक करिए और आग मुआनी आप कुछ बोलेंगी और